उत्तर प्रदेश में सियासी तापमान चरम पर है। सीटों के समीकरण और मुद्दों के लिए घमासान तो जारी है ही। अब मुख्यमंत्री पद के लिए हर पार्टी अपने अपने दावेदार को सर्वोत्तम बताने में जुट गई है।
मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर अक्सर सवाल उठते रहते हैं।
आपको किसी और का चेहरा दिख रहा है?
इस बार यूपी का चुनावी मुकाबला सिर्फ मुद्दों, जातियों या टिकट बंटवारे पर ही नहीं टिका है। मुख्यमंत्री पद का चेहरा कौन है, यह भी काफी कुछ तय करेगा। ऐसे में चुनावी लड़ाई हर पार्टी में ब्रांड के आसपास घूमने लगी है। हर गठबंधन ये जताने में जुटा है कि उसका ब्रांड ही सबसे करिश्माई है, बाकी सब फीके हैं।
उत्तर प्रदेश में आज विकास, तेज गति से विकास और चतुर्थिक विकास की एक लंबी गाथा उत्तर प्रदेश में चल रही है और इसलिए हर कोई व्यक्ति उस ब्रांड के साथ है जो योगी जी के रूप में लोगों को दिखाई पड़ रहा है। तो मैं समझता हूं कि एक तरफ ब्रांड है और दूसरी तरफ कांड है, इसलिए हर कोई ब्रांड को चुनना चाहता है और इसीलिए उत्तर प्रदेश की जनता ने भरोसा किया है योगी आदित्यनाथ जी के ऊपर।
तो वो अगर आप उसका डेटा का एनालिसिस करते तो आपको पता लगता है कि समाज में क्या हो।
समाजवादी पार्टी जिस ब्रांड अखिलेश के सहारे मैदान में है, बीजेपी ने एक बार फिर उस पर निशाना साधा।
दो हज़ार बाईस के चुनाव में हम साढ़े तीन सौ के पार जाएंगे और फिर से योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में सरकार बनाएंगे और इन जिन्नावादियों को राष्ट्रवादी लोग मुंह तोड़ जवाब देने का काम करेंगे।
जब सरकार बनाने की बात होती है तब जवाबदेही मांगिए और विकास पर।
ऐसा नहीं कि एक पार्टी के नेता दूसरे पार्टी के ब्रांड पर हमला कर रहे हैं, बल्कि एक ब्रांड दूसरे ब्रांड पर हमला कर रहा है। आज सीएम योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश यादव पर सीधा हमला किया। समाजवादी पार्टी प्रदेश को दंगे की आग में झोंक कर यहां फिर से अराजकता का नया युग कायम करना चाहती है। अपराधियों को दिए गए विधानसभा के टिकट इनकी दंगाई मानसिकता का प्रत्यक्ष प्रमाण है। जनता आगामी विधानसभा चुनाव में इन्हें फिर से सबक सिखाएगी। मुद्दे पीछे छूट गए हैं और अब व्यक्तिगत टीका टिप्पणी हो रही है। अखिलेश यादव ने तो सीएम योगी आदित्यनाथ के कपड़ों पर भी तंज कसने का मौका नहीं छोड़ा।
जिसको तेज दौड़ना है वो पहले कदम पीछे ही एक रखता है, एक पीछे एक आगे होता है। वो कभी दौड़े ही नहीं। लुंगी पहनने वाले कैसे दौड़ेंगे, तहमद पहनने वाले कैसे दौड़ेंगे? दूसरों को बुरा भला कहते हैं, उस ड्रेस में दौड़ लेंगे वो क्या?
ब्रांड की लड़ाई में आज सबसे बड़ी एंट्री प्रियंका वाड्रा की हुई, जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुद को ही यूपी में मुख्यमंत्री का चेहरा बता दिया। दरअसल प्रियंका वाड्रा ने अपने नाम को आगे कर कहीं ना कहीं यूपी में कांग्रेस के लिए कुछ संभावनाएं बनाने की कोशिश की है। यूपी में कांग्रेस कहीं से भी रेस में नहीं दिख रही है। ऐसे में कांग्रेस को उम्मीद है कि शायद प्रियंका वाड्रा का बतौर सीएम चेहरा होना पार्टी को सम्मानजनक सीट दिलवा दे। दरअसल zee news और डिजाइन बॉक्स की तरफ से प्रदेश का जो सबसे बड़ा ओपिनियन पोल किया गया, उसमें प्रियंका वाड्रा को भी कुछ लोग सीएम के तौर पर पसंद करते हैं।
मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर अक्सर सवाल उठते रहते हैं।
आपको किसी और का चेहरा दिख रहा है यूपी में कांग्रेस पार्टी की तरफ से?
जी, लेकिन जी
तो फिर
तो आप ही चेहरा है मतलब मुख्य
अब दिख तो रहा है ना सब जगह मेरा चेहरा।
जी।
zee news के ओपिनियन पोल के मुताबिक योगी आदित्यनाथ को सैंतालीस फीसदी लोग सीएम के तौर पर चाहते हैं, तो अखिलेश यादव को पैंतीस फीसदी लोग पसंद करते हैं, जबकि प्रियंका वाड्रा को भी पांच फीसदी लोग पसंद करते हैं। कांग्रेस को यही पांच फीसदी की उम्मीद मजबूती दे रही है।
दिल्ली वाले फॉर्मूले के सहारे उत्तर प्रदेश में भी कई सियासी दल चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। दरअसल इस बार उत्तर प्रदेश के चुनाव में फ्री का मुद्दा खूब चल रहा है और इस बार कई राजनीतिक दल नौकरी और रोजगार को मुद्दा बनाकर बीजेपी सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखना यह होगा कि ये फ्री वाले मुद्दे और नौकरी रोजगार के सहारे आखिरकार उत्तर प्रदेश में क्या विपक्ष मजबूत हो पाएगा। कैमरामैन धीरेन्द्र के साथ Vishal Pandey, Zee Media, Lucknow.
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.